चलो बता दो एक बार। चलो वहाँ से स्टार्ट नहीं करते। एक एग्जांपल लेते हैं सबसे पहले। शांत हो जाओ भाई अब। शांत भाई, शांत शांत। सबसे पहले मान लो मुझे डायमंड खरीदना है, ठीक है? खरीदना डायमंड तुम्हें। तो अगर हमें डायमंड खरीदने जाना है तो पहले मैं एक बार डायमंड के अगर रिएक्शन लिखूँ, ये मेरा मान लो ग्रेफाइट है, और ये मेरा उसके साथ किसके इक्विलिब्रियम में होता है वो?
डायमंड।
डायमंड कैसे रहते हैं दोनों? अब मैंने एक बार पहले गया, मैं इन दोनों के पास गया, मैंने कहा भाई तुम्हें कौन से फॉर्म में रहना ज़्यादा पसंद है? मतलब तुम ग्रेफाइट फॉर्म में रहना चाहते हो या डायमंड फॉर्म में? तो ये मुझे क्या आंसर देगा? ग्रेफाइट में क्यों? इनडायरेक्टली मैं ये बोल सकता हूँ कि इस तरफ़ की रिएक्शन का जो डेल्टा जी होता है, वो क्या होता है? नेगेटिव। अगर डेल्टा जी नेगेटिव है तो रिएक्शन ज़्यादा स्पॉन्टेनियस कहाँ होगी? इधर की तरफ़, मतलब वो ग्रेफाइट में रहना चाहेगा। तो इसका आंसर देने के लिए कि रिएक्शन कौन सी साइड पर है, या मैं बोल सकता हूँ कि मेरा जो डायमंड से लेके ग्रेफाइट का रास्ता है, वो मुझे हेल्प किसने की बताने में? थर्मोडायनेमिक्स ने। थर्मोडायनेमिक्स ने मुझे बताया कि भाई अगर तुझे पता करना है कि कौन सी फॉर्म में वो ज़्यादा रहना चाहता है तो थर्मोडायनेमिक्स पास जा, वो तुम्हें बताएगा, वो क्या करेगा, डेल्टा जी निकालेगा। अगर डेल्टा जी नेगेटिव हो गया तो रिएक्शन क्या होगा, स्पॉन्टेनियस। अगर पॉजिटिव हुआ तो भाई नॉन स्पॉन्टेनियस है। तो अभी हमने डायमंड से जाके पूछा भाई ग्रेफाइट में तू जब बनता है ना तो तेरा डेल्टा जी क्या होता है, नेगेटिव। तो भाई बहुत बढ़िया, डायमंड तो भाई उदास। फिर उसके बाद मैं गया ज्वेलर के पास, ठीक है। तो ज्वेलर से मैंने पूछा भाई तुझे मैं एक बात बताता हूँ, तुझे केमिस्ट्री तो आती नहीं, मैं तुझे बता रहा हूँ कि जो तेरा डायमंड है ना वो सारा का सारा ग्रेफाइट में बन जाएगा। सोच ले, जो तू लाखों रुपए का बेच रहा है वो सौ रुपए में पहुँच जाएगा। मतलब क्या होगा कि डायमंड क्या होता है, महँगी चीज है, ग्रेफाइट क्या है पता है भाई, हमारी पेंसिल के आगे जो लगा ग्रेफाइट ही तो होता है। तो वो तुम भाई हर रोज बचपन से लेते हुए घूम रहे हो, ठीक है, डायमंड तो बचपन से लेते हुए नहीं घूमते। तो यहाँ पर क्या हुआ, तो भाई उसको टेंशन होगी, क्यों होगी कि भाई उसे पता चल गया भाई मेरा डायमंड तो ग्रेफाइट में कन्वर्ट हो जाएगा, मैं तो लुट जाऊँगा, बर्बाद हो जाऊँगा। तो फिर उसके बाद जब उसने देखा कि भाई ऐसी रिएक्शन तो हुई नहीं, उसके उसने जब देखा उसका डायमंड था, उसकी एक पुश्ते भी निकल गई, वहाँ पे भी वो डायमंड पड़ा है। तो वहाँ से उसे समझ आया कि भाई थर्मोडायनेमिक्स क्या मुझे झूठ बोल रही है। तो मैं भाई थर्मोडायनेमिक्स झूठ नहीं बोलती, मुझे तो कभी नहीं बोला। तो ऐसा फिर क्या हो रहा है कि जो डायमंड से ग्रेफाइट है है स्पॉन्टेनियस लेकिन हो नहीं रहा। तो कोई बता सकता है इसका रीजन
कंडीशन
क्या? कंडीशन नहीं मिल रही,
कोटिंग वगैरह होगी।
क्या हो गया?
कोटिंग वगैरह होगी।
Rate the rate of reaction slow.
डायमंड में कोटिंग वगैरह
मतलब ऐसा है कि जो डायमंड है ना वो जब ग्रेफाइट में जाता है तो उसको सालों साल लग जाते हैं, मतलब तुम्हारी दस पंद्रह दस पीढ़ियाँ निकल जाएँगी, ठीक है, लेकिन अभी भी डायमंड तुम्हारा ग्रेफाइट में कन्वर्ट नहीं होगा। मतलब क्या हो गया कि डायमंड से जो ग्रेफाइट का कन्वर्जन रेट है, जो मेरा कन्वर्जन रेट है वो बहुत ही क्या है, लो। कन्वर्जन रेट बहुत ही स्लो है। अगर वो स्लो होगा, ठीक है, माइक लगा लो पहले।
नहीं, इतना सुन लिया होगा उन्होंने। अगर मेरा डायमंड से ग्रेफाइट का कन्वर्जन बहुत स्लो है तो इसका मतलब क्या हो गया कि मेरे को अगर देखना रिएक्शन हो रही है नहीं हो रही तो थर्मोडायनेमिक्स के पास तो जाना ही है, उसके बाद मुझे काइनेटिक्स के पास भी जाना है। ये नहीं कि मैं पागलों की तरह मैं चेक करे जा रहा हूँ रेट, पता चले वो रिएक्शन नॉन स्पॉन्टेनियस हो। तो मतलब हमें इन तीनों की हेल्प लेनी होती है। किस किस की हेल्प लेनी होती है अगर मुझे किसी भी रिएक्शन को जानना है? थर्मो की, ठीक है, थर्मो के बाद मुझे किसकी ओर लेनी पड़ेगी? काइनेटिक्स की भी, और काइनेटिक्स के साथ मुझे इक्विलिब्रियम की भी। मतलब कि अगर हम इसको इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन में देखें तो मतलब क्या होगा, ये तीनों हाथ मिलाकर चलते हैं, बढ़िया दोस्त हैं। मतलब क्या हो गया, इससे भी मुझे थोड़ी जानकारी लेनी पड़ेगी कि रिएक्शन हो रही है नहीं हो रही, इससे लेनी पड़ेगी भाई कितनी स्पीड से हो रही है, और इससे लेनी पड़ेगी कि भाई इक्विलिब्रियम में है भी या नहीं है, रिवर्सिबल है इरिवर्सिबल है, प्रोडक्ट ज्यादा है रिएक्टेंट ज्यादा है, प्रोडक्ट ज्यादा है तो कैसे उसको बढ़ाऊँगा, रिएक्टेंट कम है तो रिएक्टेंट को और कैसे बढ़ाऊँगा, मतलब वो जो ले चैटलियर्स प्रिंसिपल होता है। तो मतलब क्या होगा, इन तीनों को अगर हम कंबाइंड स्टडी करें तो हमारा वहीं से पूरे एक तरह से केमिस्ट्री की एप्लीकेशन स्टार्ट हो सकती है, हम ऐसा बोल सकते हैं। बाकियों का भी रोल आता है, लेकिन मेजरली अगर मैं बात करूँ, ये हम तीन, इन तीनों का जो रोल होता है वो मेजर होता है। तो हमें ये पढ़ चुके हैं, ये भी पढ़ चुके हैं, अब बस हमें क्या पढ़ना है, ये काइनेटिक्स। तो हेडिंग तुम डाल चुके हो काइनेटिक्स। तो काइनेटिक्स का मतलब क्या है, एक लाइन में बोले तो क्या, स्टडी ऑफ रेट। रेट की स्टडी को ही हम क्या बोलते हैं, काइनेटिक्स। तो लिख लेना, वैसे तुमसे पूछा नहीं जाएगा इसलिए मैंने कुछ ब्रांच ऑफ साइंस वगैरह कुछ नहीं बोल रहा। तो काइनेटिक्स में हमें इनडायरेक्टली पढ़ना क्या है, रेट की स्टडी करनी है, और वही मेरा पूरा ब्रांच क्या है, काइनेटिक्स। ठीक है, समझिए इसका सिग्निफिकेंस। लिख रहे हो क्या कुछ? नहीं ना? क्या लिख रहे हो? नहीं ना? चलो तो अगली हेडिंग डाल लो, theoretical rate, theoretical rate, theoretical rate. तो अगर मैं थियोरेटिकल रेट की बात करूँ, अगर मैं थियोरेटिकल रेट की बात करूँ तो मैं क्या बोल सकता हूँ, थियोरेटिकल रेट को अगर मैं दो तरीके से कर सकता हूँ। एक मेरा हो गया एवरेज रेट और एक क्या हो गया मेरा इंस्टेंटेनियस रेट। हमें इतना इनके डीप में नहीं जाना, एनसीईआरटी में दिया होता है ग्राफ वगैरह से, हमें बस समझना है एवरेज रेट और इंस्टेंटेनियस रेट में फर्क क्या है। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ रेट, रेट क्या होता है बताना वैसे, रेट का मतलब क्या होता है, ठीक है, क्या, हम्म, ठीक है, तो रेट मेरा क्या होता है, किसी भी चीज का चेंज, ठीक है, with respect to, with respect to विद रिस्पेक्ट टू जो कभी ना रुके, जो कभी ना रुके, चाहे तुम रो, चाहे पीटो, चाहे हंसो, जो कभी नहीं रुका वो इकलौती चीज है, वो क्या मेरा टाइम। तो इनडायरेक्टली मैं क्या बोल सकता हूँ, मेरा रेट क्या होता है, किसी भी चीज का change with respect to time. Time हमने क्यों लिया, क्योंकि वही नहीं रुकता। तो अगर हमें किसी चीज का भी रेट मेजर करना है तो हम जनरली टाइम के साथ ही मेजर करते हैं। तो एवरेज रेट क्या होता है, एवरेज रेट कुछ भी नहीं है, अगर जो मेरा चेंज है वो सिग्निफिकेंट है, ठीक है, मान लो मैं सी से लिख रहा हूँ, तो कंसंट्रेशन की अगर मैं बात कर रहा हूँ, change in concentration by change in time, वो मेरा क्या हो गया एवरेज। एवरेज मतलब क्या हो गया, हमारा एक सिग्निफिकेंट चेंज आ रहा है, मतलब कि हमने क्या लिया, मान लो मेरा स्टार्टिंग में दस मोलर था, मैंने दस पांच मिनट बाद देखा ये पांच मोलर बचा, तो चेंज इन कंसंट्रेशन कितना हुआ फाइव, टाइम का चेंज कितना हुआ फाइव, तो आंसर क्या हो गया वन। यहाँ पर मेरा क्या हो गया, ये डेल्टा का मतलब तुम्हें पता ही है क्या होता है, बड़ा चेंज। इंस्टेंटेनियस रेट क्या है, जब वो किसी भी at any point of instant होता है। तो अगर इंस्टेंट की बात करूँ तो जनरली हम उसको डी से दिखाते हैं, तो हम क्या लिख सकते हैं उसको D C by D T. Graph से हम निकालते हैं, लेकिन अगर हम मैथमेटिकली देखें तो मेरा रेट क्या हो जाता है, change in concentration with respect to time, जहां पर ये डी मुझे खुद बता रहा है कि मैं बहुत ही छोटा हूँ, अगर बहुत ही छोटा है इनडायरेक्टली मैं इंस्टेंट की ही बात कर रहा हूँ अगर मैं मैथमेटिकली देखें, ठीक है, समझ गए। तो ये दोनों रेट होते हैं, हमें तो बेसिकली इसी रेट से ही बात करनी है। क्या हो गया, पोस्ट, समझ गए। तो हमारे ये दोनों रेट क्या होते हैं, एक एवरेज रेट एक इंस्टेंटेनियस रेट। तो अगर मैं यहाँ से रेट का, ठीक है, अगर मैं यहाँ से रेट मेरा क्या हो गया D C by D T लिख दूं, ठीक है, क्योंकि हम जो मर्जी बात करें, डी सी का मुझे बता दो चेंज इन कंसंट्रेशन की यूनिट क्या होगी, कंसंट्रेशन जनरल मोलैरिटी होती है, तो मैं लिख सकता हूँ mole per litre, mole per litre, और टाइम की क्या होती है सेकंड, तो मेरी रेट की यूनिट क्या आ गई, मोल पर लीटर पर सेकंड। तो मेरी रेट की जो यूनिट होती है वो मेरी होती है ये। इसमें भी जैसे हमारा कंडक्टेंस में था यूनिट का बहुत बड़ा रोल होता है। तो जो मेरा रेट था उसके हमने क्या बनाया है, अगर मैं यूनिट्स निकालूं रेट की तो मेरी क्या बनी थी, change in concentration by change in time होता है, इसकी यूनिट क्या होगी mole per litre divide by per second, तो यूनिट क्या बन गई मेरी mole per litre per second, ठीक है। तो यूनिट हो गई रेट की, ठीक है। अब बात आती है एक्सपेरिमेंटल रेट की। ये तो हमारा क्या था थ्योरेटिकल रेट, अब है एक्सपेरिमेंटल रेट, कहाँ से आता है ये, रेट लॉ से, ठीक है। एक्सपेरिमेंटल रेट जिसको हम कहाँ से निकालते हैं, रेट लॉ से। रेट लॉ क्या कहता है पता ही होगा भाई, बता दो क्या होता है। रेट जो होता है उसको मैं क्या लिख सकता हूँ, is equal to के, मान लो अगर ए और बी है, A to the power alpha B to the power beta, अगर मैं इस की इस रिएक्शन की बात कर रहा हूँ, तो अगर मेरी एक जनरल रिएक्शन ये है, अगर मैं उसके लिए रेट निकालना चाहता हूँ, वो मेरा क्या होगा? A to the power alpha B to the power beta जहाँ पर अल्फ़ा एंड बीटा क्या है? क्या है? स्टोक्योमेट्रिक स्टोक्योमेट्रिक कोफिशिएंट जो कि ये नहीं है। ठीक है? अल्फ़ा और बीटा क्या होते हैं? ये हम एक्सपेरिमेंटली निकालते हैं। ये तुम्हें खुद कभी नहीं निकाल सकते, एक्सपेरिमेंट से पता चलता है। और वो मेरे क्या होते हैं? ऑर्डर होते हैं with respect to A with respect to A and B तो ध्यान रखना ये जो मेरे अल्फ़ा और जो बीटा है, वो मेरे स्टोक्योमेट्रिक कोफिशिएंट नहीं है, वो मेरे एक्सपेरिमेंटली निकाले जाते हैं और वो क्या होते हैं? ऑर्डर होते हैं। ए के रिस्पेक्ट वाले को अल्फ़ा बी के रिस्पेक्ट वाले को बीटा। अगर टोटल ऑर्डर निकालना है तो मेरा क्या बन जाएगा वो? अल्फ़ा प्लस बीटा। अगर मुझे ऑर्डर किसका निकालना है? ऑर्डर ऑफ़ रिएक्शन। तो ध्यान रखना, कभी भी अल्फ़ा बीटा को हम ये नहीं मान सकते कि भाई स्टोक्योमेट्रिक कोफिशिएंट ही लगा दो। कभी कभी हो सकता है, लेकिन वो कभी कभी ही होगा, हर वक्त नहीं होगा, वो तुम्हारा लक होगा अगर यूज़ हो गया वो। ठीक। अगर मैं एक वैसे ही एक रिएक्शन लिख दूँ, ठीक है, अगर मैं लिख दूँ ये एन टू ओ फोर ठीक है गिविंग टू एन ओ टू होती है ना, अगर मैं इसके लिए स्टोक्योमेट्रिक कोफिशिएंट के हिसाब से चलूँ तो मेरा रेट क्या हो जाएगा? के एन टू ओ फोर की पावर वन ठीक है, अगर ये स्टोक्योमेट्रिक कोफिशिएंट ही होती तो मैं अगर इस रिएक्शन को टू से मल्टीप्लाई कर दूँ तो मेरा ये टू वन की जगह क्या बन जाता है? टू तो ये तो चेंज होता रहता, क्योंकि यहाँ पर जो मेरी वैल्यूज़ होती है, वो एक्सपेरिमेंटली निकाली जाती है और जो होता है ऑर्डर ऑर्डर अभी हम निकालेंगे, वो मेरे को एक्सपेरिमेंटली ही पता चलता है वन आएगा टू आएगा थ्री आएगा फोर आएगा ज़ीरो आएगा, कुछ भी। ये स्टोक्योमेट्रिक कोफिशिएंट वाला ये नहीं होता, इस बात का ध्यान रखना। ठीक है, समझ गए? तो अगर अब मुझे यूनिट्स निकालनी है, जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, यूनिट्स ऑफ़ के के क्या है मेरा? रेट कांस्टेंट ठीक है, पीछे लिखा नहीं था, वहाँ लिख लेना, ये मेरा रेट कांस्टेंट है। ठीक है, यहाँ पर भी क्या आया होगा, ठीक है, ये मेरा क्या था यहाँ पर? रेट कांस्टेंट तो अगर मैं यहाँ पर रेट कांस्टेंट की बात करता हूँ तो ध्यान से देखना, अगर मान लो मेरी कोई एक रिएक्शन है ए गिविंग बी ठीक है, जनरल रिएक्शन ले ली, ठीक है, अगर मैं बोल देता हूँ इसका जो रेट होगा वो क्या होगा मेरा? K into A to the power N बोल दूँ, एन मुझे नहीं पता, अल्फ़ा बोल दूँ, एन बोल दूँ, ठीक है, एन मतलब क्या हो गया उसका ऑर्डर, मुझे नहीं पता, एक्सपेरिमेंटली निकाला जाता है, तो यहाँ से कोई मतलब नहीं है इसका, तो यहाँ पर मेरा मान लो एन आ गया, ठीक। अब मुझे बताओ रेट की यूनिट क्या होती है, या ऐसे बोल दूँ क्या होता है, कंसंट्रेशन बाय टाइम लिख दूँ, यही होता है। और ये क्या हो जाए के, और यहाँ क्या आ जाए concentration to the power n, ऐसे लिख दूं तो मेरा के क्या बन जाएगा, कंसंट्रेशन की पावर वन माइनस एन और डिवाइड बाय क्या आ जाएगा यहाँ, ठीक है, टाइम, ऐसे लिख सकता हूँ, यही बनाना। अब मुझे बताओ कंसेंट, इसको ऐसे लिख दो, concentration to the power one minus n time to the power minus one. Concentration क्या होती है मेरी, मोल पर लीटर की पावर क्या हो जाएगा one minus n into per second, ऐसे लिख सकता हूँ इसको। अगर मैं इसको फर्दर आगे वैसे इतना भी लिख सकते हैं, तो के की कभी भी यूनिट निकालनी है मुझे, तो मुझे बस यहाँ पर एन की वैल्यू पुट कर देनी है। एन क्या हो जाएगा मेरा, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन बोल लो, क्योंकि ए ही है तो यहाँ पर जो ऑर्डर ऑफ ए होगा वही ऑर्डर ऑफ रिएक्शन होगा। एन की वैल्यू चेंज होती जाएगी, मेरी के की जो यूनिट है वो भी डिफरेंट डिफरेंट आती जाएगी। क्वेश्चन दो लिख लेना ये, predict the order of the reaction. सबसे बेसिक क्वेश्चन से स्टार्ट कर रहे हैं, predict the order of the reaction. K is equal to, K की यूनिट गिवन है mole power one by two litre to the power one by two और पर सेकेंड। उससे कंपेयर कर सकते हैं ना, क्या कंपेयर किया तो वो कंपेयर करके जैसे अभी हमने यहाँ पीछे किया था, ठीक है, ये जो फॉर्मूला था उससे कंपेयर कर लो, लेकिन हमें उतना भी नहीं चाहिए, हम सीधा शॉर्टकट लगा सकते हैं। और वो शॉर्टकट क्या है मेरा, add one to the power of litre. Litre की पावर क्या है, हाफ, तो क्या बन जाएगा हाफ प्लस वन, तो आंसर क्या हो गया मेरा थ्री बाई, मतलब हमें कुछ सोल्व नहीं करना, बस जो लीटर की पावर है उसमें वन ऐड कर दो, जो भी आएगा वो मेरा क्या हो जाएगा हमारा ऑर्डर। हमें कुछ सोल्व ही नहीं करना, डायरेक्ट बस वन ऐड करना है, समझ गए। अगला क्वेश्चन लिखो, for which order, for which order, for which order the units, for which order the units of rate constant, for which order the units of rate constant K and the rate of reaction and the rate of reaction are similar. देखो यहाँ पर देखो, अगर मैं यहीं से ही सारी वैल्यूज निकाल लूं, अगर मेरी n की वैल्यू जीरो हो जाती है, n की वैल्यू जीरो है तो क्या बन जाएगा यहाँ पर मोल पर लीटर पर सेकंड, ठीक है, तो ये मेरा कौन सी होगी जीरो ऑर्डर रिएक्शन, ठीक है। अगर मैं n is equal to one put कर दूं क्या बन जाएगा, बोलो, One minus one zero per second. अगर एन की वैल्यू टू पुट कर दूं क्या बन जाएगा? पर मोल लीटर पर सेकेंड। अब मुझे बताओ रेट का जो यूनिट होता है वो क्या होता है? मोल पर लीटर पर सेकंड। और किसका आ रहा है ये? जीरोथ का। तो आंसर क्या होगा मेरा? जीरोथ ऑर्डर में जो मेरी के की यूनिट होती है वही मेरे रेट की यूनिट होती है। ठीक है, तो ये लिख लेना क्योंकि आया तो ऊपर से ही है, लेकिन ये जनरल बस ये तीन यूज होते होते आगे जाके। ये मेरा क्या हो गया फर्स्ट ऑर्डर के लिए, और ये मेरा क्या हो गया सेकंड ऑर्डर के लिए। चाहे वो एनथ ऑर्डर के लिए भी पूछ ले, हम इस जनरल से निकाल सकते हैं। ठीक है, लिख लिया सबने। अगर मैं अब अगली बात करूं, ठीक है, जो अगली बात है काम की वो ये है, जैसे मान लो मेरा एन टू है plus three H two N H three में, तो अगर मुझे इसके लिए रेट लिखना है, ठीक है, अगर इस पूरी रिएक्शन के लिए मुझे रेट लिखना है तो वो रेट क्या होगा बोलो? D N two by D T. इसकी कंसंट्रेशन डिक्रीज हो रही है तो हम बाहर माइनस लगा देंगे। क्यों? क्योंकि ये मेरी नेगेटिव वैल्यू आएगी और वो नेगेटिव नेगेटिव मिलके पॉजिटिव वैल्यू दे देंगे, क्योंकि रेट कभी नेगेटिव नहीं होता, बस उस वजह से किया है। या ऐसा बोलो इसकी कंसंट्रेशन डिक्रीज हो रही है इसलिए बाहर नेगेटिव लगा दिया। ठीक है, एक्चुअल तो ये मतलब यही होगा ना, इसकी वैल्यू नेगेटिव आएगी और बाहर नेगेटिव होगा तो पॉजिटिव हो जाएगा, और हमें पता है रेट की वैल्यू तो पॉजिटिव ही होनी चाहिए। ठीक है, वो किसके इक्वल होगा? D H two by D T, और यहाँ पर क्या आएगा माइनस क्योंकि डिक्रीज हो रही है, प्लस यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर वन बाय थ्री। रीजन क्या है, क्योंकि हमें इनडायरेक्टली क्या करना होता है, अगर यहाँ पर वन है, ये थ्री है, ये टू है, तो तीनों के साथ भेदभाव नहीं करना, तो हम सबको क्या कर देंगे, स्टोक्योमेट्री से अपना डिवाइड कर देते हैं। अगर मैं तीसरे की बात करूँ वो क्या बनेगा, ठीक है, D concentration of N H three by D T, यहाँ पर क्या आ जाएगा वन बाय टू, और यहाँ पर क्या रहेगा प्लस सी। क्यों? क्योंकि ये फॉर्म हो रहा है। तो मेरा रेट का फॉर्मूला क्या बन गया, मतलब कुछ भी हो सकता है, जितनी बड़ी रिएक्शन मर्जी हो, बस क्या ध्यान देना है हमें, जो हमें रेट लिखना है वो क्या लिखना है, change in concentration by change in time, और यहाँ पर क्या आ जाएगा बाहर स्टोक्योमेट्री, जिसको मैं जेड से लिख रहा हूँ। ठीक है, कभी भी किसी के रिस्पेक्ट में भी अगर हमें बात करनी है, ए हम इसलिए लगाते हैं क्योंकि यहाँ पर, क्योंकि जब ये एक मोल खत्म हो रहा है, ये दो तीन हो रहे हैं, तो भेदभाव हो रहा है, ये तो जितनी स्पीड से ये जा रहा है पूरी रिएक्शन का रेट बताना है, तो पूरी रिएक्शन का रेट क्या होगा जब हम तीनों को क्या कर देंगे, एक तरह सिमिलर कर देंगे। अगर मैं इसको और एडवांस लेवल पे बात करूं तो जो मेरा रेट होता है एक्चुअली में वो क्या होता है मेरा? एक्सटेंट ऑफ़ रिएक्शन ठीक है? Extent of reaction change in extent of reaction by dt होता है। एक्चुअल में बात करूँ, क्योंकि एक्सटेंट ऑफ़ रिएक्शन जो होता है वो मेरा, वो सारी स्पीशीज के लिए मेरा सेम रहता है। सारी स्पीशीज के लिए सेम वैल्यू आती है, इसी वजह से मेरी रेट की वैल्यू भी सेम आती है। अब एक्सटेंट ऑफ़ रिएक्शन क्या होता है? होता यही है मतलब ये जो हम पढ़ते हैं ना, ये तुम आगे जाके पढ़ोगे कि ये चेंज वो होता है, ये extent of reaction by dt होता है। और एक्सटेंट ऑफ़ रिएक्शन क्या होता है? Change in concentration change in concentration by stoichiometry बात तो वही पड़ गई। बस ये हम जो यहाँ पर यूज़ करते हैं एक्चुअली में यहाँ से आता है चेंज इन ये extent of reaction by dt होता है। और एक्सटेंट ऑफ़ रिएक्शन हर स्पीशीज के लिए सेम होता है। उसकी वैल्यू क्या होती है? Change in concentration by stoichiometry तो वहाँ से हमारा ये फॉर्मूला वैसे बनता होता है। लेकिन तुम्हें डायरेक्ट बुक्स में ये दिया होता है तो हमें तो यही यूज़ करना है। एक्चुअली में एक्सटेंट ऑफ़ रिएक्शन पे डिपेंड करता है। बाकी उस पर इतना जाना नहीं है, बस मैं ये बताता हूँ एक्सटेंट ऑफ़ रिएक्शन एक चीज़ होती है, बस ध्यान रखना, कभी आगे सुनो तो। आप खुद सोचो एक्सटेंट ऑफ़ रिएक्शन क्या change in concentration by stoichiometry ये वाला पार्ट आ गया। और डीटी तो मैंने वैसे भी लगा रखे तो वापस सेम ही चीज़ बन गई। ठीक है, इसको ये ठीक, तो इस पर जो बेसिकली क्वेश्चन यहीं से स्टार्ट होते हैं, जो आने स्टार्ट होते हैं क्वेश्चन लिख लो। For the reaction for the reaction two A plus three B giving four C plus five D rate of disappearance, rate of disappearance of B 3 mole per liter per second. Calculate rate of disappearance, rate of disappearance of A second, rate of appearance of C, rate of appearance of D और रेट। क्योंकि हमें पता है रेट तो पूरी रिएक्शन के लिए एक ही होता है, तो अगर एक ही होता है तो पूरी इक्वेशन लिख लो जो बनती है ऊपर वाले से, उसके बाद इधर उधर करना है बस, सारे आंसर्स निकल आएँगे। सबसे पहले तो रेट ही निकाल लो, फिर कोई दिक्कत नहीं होती।
तो अगर मैं इस रिएक्शन के लिए रेट लिखना चाहूँ, वो क्या हो जाएगा मेरा? One by two D A by D T और ये नेगेटिव में होगा which is equal to minus one by three D B by D T which is equal to one by four D C by D T which is equal to one by five ये उधर दिख नहीं रहा होगा, इसको नीचे लिख देता हूँ, ठीक which is equal to minus one by three D B by D T which is equal to one by four D C by D T which is equal to one by five D D by D T मुझे गिवन क्या है? Rate of disappearance of B तो मुझे क्या गिवन है? ये वाली वैल्यू गिवन है। कौन सी? ये वाली। अगर ये वैल्यू गिवन है तो मुझे अगर रेट निकालना है तो मुझे बस क्या कर देना है? थ्री को कहाँ ले जाना है? इसके पास। तो मेरा रेट क्या बन जाएगा? रेट मेरा आ जाएगा थ्री इंटू क्या बन जाएगा? क्या था? D B by D T तो D B by D T मेरा क्या रेट कितना आ जाएगा? थ्री ये बन रहा है ना? अच्छा वन बाई थ्री है ना ये? तो मेरा one by three D B by D T और ये मेरा माइनस है तो माइनस है तो हमें कुछ लेना भी नहीं है। तो यहाँ पर जो मेरा रेट आ जाएगा, वो क्या हो जाएगा? One minus one by three D B कितना है? थ्री है तो आंसर क्या हो जाएगा? वन ठीक है तो यहाँ पर मेरा जो रेट आ गया, वो वन आ गया। अगर रेट वन आ गया, इसको वन के इक्वल पुट कर दो, इसको वन के इक्वल पुट कर दो। यहाँ से ये आ जाएगा, कितना आ जाएगा? फोर और यहाँ से ये आ जाएगा, कितना आ जाएगा? फाइव माइनस प्लस तो बस डिसअपीयरेंस वगैरह को दिखाने के लिए होता है। तो जो माइनस वैल्यू गिवन है, वो इसके साथ ही गिवन है थ्री वाली। ठीक है तो हमें वो इसी की वैल्यू गिवन है थ्री कर लिया? तो अगली चीज लिखो, एक क्वेश्चन है, जो रेट गिवन है, वो मुझे कितना गिवन है? K A to the power two B to the power one मेरा पहले क्वेश्चन है डिटरमाइन रेट कांस्टेंट यूनिट दूसरा पार्ट है how rate is affected if concentration of A is doubled and B is tripled. कर लिया? तो रेट कांस्टेंट की यूनिट का फॉर्मूला जनरल क्या था? मोल पर लीटर की power one minus N into per second. यहाँ पर एन की वैल्यू क्या? टोटल ऑर्डर टोटल ऑर्डर कितना हो जाएगा? टू प्लस वन थ्री हो गया। तो क्या बन जाएगा मेरा? मोल पर लीटर की पावर क्या हो जाएगा? वन माइनस थ्री पर सेकेंड। तो बस हो गया, क्या बन जाएगा मेरा? मोल पर लीटर की पावर माइनस टू पर सेकेंड। तो कितना बन गया ये? मोल यहाँ पर एन की वैल्यू क्या आती टोटल ऑर्डर टोटल ऑर्डर क्या है इन दोनों का? एडिशन दूसरे में मैंने क्या बोला है? How rate is affected if concentration of A is double अब वैसे मेरा रेट क्या है मेरा? K A to the power square into B अब मैंने क्या बोल दिया? जो मेरा ए डैश है वो कितना है? टू ऑफ़ ए और जो बी डैश है वो कितना है? थ्री ऑफ़ बी ठीक है? तो मेरा जो रेट होगा उसको मैं क्या लिख सकता हूँ? के टू ए का स्क्वायर इंटू थ्री बी तो कितना बन जाएगा? Two two the four four three twelve K A to the power two और बी तो ये इसको मैं क्या बोल सकता हूँ? इनिशियल रेट तो twelve times of initial rate इसको मैं डैश लगा देता हूँ, ठीक। क्या? किसी रिएक्शन के लिए बोला था ना? मैंने कहा रिएक्शन के अगर लिखना है तो हमारा पूरी रिएक्शन के रेट एक ही रहता है। जिस स्पीड से वो कम होगा, उतनी स्पीड से वो बनेगा, जिस स्पीड से वो बनेगा, उतनी स्पीड से वो कम होगा। अब एक बात बताओ, हमने इक्विलिब्रियम में क्या पढ़ा था? कि इक्विलिब्रियम क्या होता था? K one by K two हमने क्या बोला था? ये भी बढ़ जाता है, ये भी बढ़ जाता है, ठीक है? लेकिन ये कांस्टेंट रहता है तो रेट तो बदल सकते हैं ना। जितना मैं ज़्यादा अमाउंट डालूँगा किसी चीज़ का तो रेट बढ़ जाएगा, उनकी क्योंकि कोलिजन फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है। क्या? ना, के कहाँ से मतलब वो तो कांस्टेंट है। ठीक है? अगली चीज़ लिखो। For an elementary reaction note बना के लिख लेना। For an elementary reaction for an elementary reaction order is equal to for an elementary reaction order is equal to the molecularity of the reaction अगर मेरी एलिमेंट्री रिएक्शन एलिमेंट्री रिएक्शन क्या होती है? क्या? जो सिंगल चल रहा होता है मतलब एक ही रिएक्टेंट मान लो तो उससे मेरा क्या हो जाएगा? उसके अंदर जो मेरे को अगर ऑर्डर बताना है तो मुझे एक्सपेरिमेंटली की ज़रूरत नहीं है, मैं जस्ट मोलिकुलैरिटी देखूँगा, वही मेरा क्या हो जाता है ऑर्डर हो जाता है। तो वहाँ पर वो देगा नहीं तो मैं वहीं से पहचानना पड़ेगा कि मेरी एलिमेंट्री रिएक्शन है या नहीं है। अगर है तो वहाँ पर मोलिकुलैरिटी जो होगी वो ऑर्डर के बराबर हो जाएगी। दोबारा बोल देता हूँ for an elementary reaction order is equal to molecularity molecularity क्या होती है? नंबर ऑफ़ रिएक्टिंग स्पीशीज लिख लेना जिसको नहीं पता molecularity number of reacting species first order reaction का फॉर्मूला याद है? क्या होता है अगर हम इक्वेशन की बात करें? इक्वेशन जो होती है फ़र्स्ट ऑर्डर की, क्या? हमारी, अरे फ़र्स्ट ऑर्डर जीरोथ ऑर्डर की क्या होती है? इक्वेशन है? क्या?
A minus A naught
जीरोथ की, जीरोथ लो। दोबारा बोलो।
K T is equal to A naught minus.
A minus
फ़र्स्ट की भी आती है, सेकंड की भी आती है, थर्ड की आती है, फोर्थ, फिफ्थ।
मतलब एन फाइव होता है।
हाँ तो एडिंग डाल लो, writing writing the expression for nth order reaction. हम एनथ ऑर्डर के लिए कर लेंगे तो वहाँ पे फ़र्स्ट हो, सेकंड हो, फिफ्थ हो, सेवन्थ हो, टेंथ हो, ट्वेंटी हो, तो कुछ भी हो, हमें बस वहाँ पे एन की वैल्यू पुट करनी है आंसर निकालने के लिए। मेन तो हमारी दो ही, ज़ीरो फ़र्स्ट सेकंड होती है, लेकिन अगर एनथ ऑर्डर किसी का भी पूछ ले तो हमें फिर वहाँ दिक्कत नहीं आएगी। तो ध्यान से नोट भी साथ साथ कर लेना चाहिए। मुझे बताओ जो मेरा रेट होता है, मान लो एक मेरी जनरल रिएक्शन है ए गिविंग बी, ठीक है, और मैं मान लेता हूँ तो मेरा जो रेट होगा वो मेरा क्या हो जाएगा, D A by D T लिख दूँ, minus D A by D T. और इस ये मेरा कौन सा रेट है, थियोरेटिकल, और जो एक्सपेरिमेंटल होता है वो कितना होता है, K into A to the power N लिख दूँ, दिक्कत तो नहीं। ये मेरा क्या थियोरेटिकल रेट, ये मेरा एक्सपेरिमेंटल रेट, जो भी हमने दोनों से डिस्कस किए, ठीक है। तो रेट का मेरा फॉर्मूला बन गया। अब मुझे क्या करना है, बस अगर मैं डी ए के नीचे A to the power N ले आऊँ, ठीक है, और वहाँ पर मैं क्या ले जाऊँ, minus K into D T, और अब मैं दोनों तरफ़ इंटीग्रेट कर दूँ, इंटीग्रेशन तो आता है ना, ठीक है। लेकिन यहाँ कंडीशन क्या होएगी मेरी, जो एन है वो वन के बराबर नहीं होगा, क्योंकि अगर वन के बराबर हो गया तो डी ए बाय क्या हो जाएगा, ए, और ए क्या होता है मेरा, डी ए बाई डी का इंटीग्रेशन क्या होता है, लोगे, तो वहाँ पर वो डिफरेंट हो जाता है। तो यहाँ पर हम हम जो डिस्कस कर रहे हैं वहाँ पर वो एन ए के बराबर, वन के बराबर नहीं होना चाहिए। अब अगर मैं दोनों तरफ़ इंटीग्रेशन कर दूँ तो डी ए बाई इसका इंटीग्रेशन क्या बनेगा, A to the power minus N plus one divide by minus N plus one, ठीक है, की पावर क्या हो जाएगी, कहाँ से कहाँ तक, ए नोट से ए तक जाएगा, ठीक है, मतलब इनिशियल से लेके जहाँ तक खत्म होगा वहाँ तक, ठीक है। और यहाँ क्या आ जाएगा, minus K integral of D T, D T कहाँ से, ज़ीरो से टी तक, ठीक है, मतलब ज़ीरो पर मेरा ए नोट था, जब मेरा टी टाइम खत्म हो गया तो ए ही बचा होगा, तो मैंने उसको ए बोल दिया। अगर मैं इसकी वैल्यूज पुट कर दूँ क्या बन जाएगा मेरा, अगर मैं इसको पहले उधर ले जाऊँ तो मेरा क्या बन जाएगा, A one minus N, A naught से ए किसके इक्वल हो जाएगा, माइनस के इंटू टी लिख दूँ, और ये इधर चला क्या बन जाएगा, वन माइनस एन, ऐसे लिख सकता हूँ, ठीक है। तो अगर मैं इसको करूँ क्या बन जाएगा मेरा, ए फाइनल कौन सा मेरा? ए, तो क्या बन जाएगा, A one minus N minus A naught one minus N, ऐसे लिख सकता हूँ, is equal to N minus one K T. कोई दिक्कत यहाँ तक, ये माइनस को अंदर ले गया बस, ठीक, तो मेरा जो ए है वो क्या बन जाएगा, A one minus N is equal to A naught one minus N plus N minus one into K T. तो इसको आगे मैं कंसंट्रेशन का बस सिंबल लगा रहा हूँ, ऊपर भी लगा सकता था, वो फिर अजीब सा लगता है, तो बस मैंने यहाँ कंसंट्रेशन का वैल्यू वो सिंबल लगा दिया बस। तो मेरा जनरल किसी भी रिएक्शन के लिए एनथ ऑर्डर के लिए कुछ भी हो, एन की वैल्यू पुट करो, तुम्हारी सारी वैल्यूज आ जाएगी, चाहे फर्स्ट हो, सेकंड हो, थर्ड हो, फोर्थ हो, फिफ्थ हो, टेंथ हो, कोई भी ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। तो हम इसकी हेल्प से निकाल सकते हैं। तो अब मुझे फटाफट n is equal to zero, n is equal to two और n is equal to three, इनके लिए इन रिएक्शन मतलब निकाल के बता दो क्या इक्वेशंस बनेगी। पहले क्या आया, A is equal to A naught minus K T, दूसरा क्या बना
One by eight.
one by A naught plus K T, तीसरा क्या बना
One upon eight.
Is equal to
One upon eight.
plus two K T. ठीक, बेसिकली जो तुम्हें याद रहने चाहिए वो तो ये दोनों है, तीसरे वाला कभी जरूरत पड़े तो तुम इसकी हेल्प से निकाल सकते हो। तो ये दोनों तुम्हें याद ही रहने चाहिए, जीरो और सेकंड वाले के। ठीक है, तो ये हमारा एक जनरल फॉर्मूला बन गया किसी भी ऑर्डर ऑफ रिएक्शन के लिए। उसके बाद लिख लेना हाफ लाइफ, हाफ लाइफ या हाफ टाइम, हाफ लाइफ लिख लो, वो सही है, हाफ टाइम। तो हाफ लाइफ होता क्या है, जिसके अंदर जिसके टाइम को हम क्या बोलते हैं, टी हाफ। ठीक है, तो अगर मैं हाफ लाइफ को बात करूँ हाफ लाइफ की, तो हाफ लाइफ जितने टाइम में होती है उसको हम क्या बोल देते हैं, टी हाफ। पहले मुझे बताता हूँ हाफ लाइफ का मतलब क्या होता है। तो मैं दो ऑप्शन देता हूँ मैं, एक हाफ लाइफ है रिएक्टेंट से प्रोडक्ट का मैंने बनाया, पहली स्टेटमेंट है जहाँ पर रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन क्या हो, हाफ, और दूसरा है प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन हाफ बने। तो ध्यान रखना, एग्जामिनर तुम्हें घुमाने की कोशिश करेगा, वो बोल देगा कि जो प्रोडक्ट है उसकी कंसंट्रेशन हाफ हो गई, तो ये ना समझ आना वो टी हाफ है। टी हाफ हमेशा क्या होता है, जब मेरी रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन हाफ होती है, प्रोडक्ट वाली भी हो सकती है, लेकिन जब मेरा क्या होगा स्टोकियोमेट्री वन वन होगी तो होती है, वरना नहीं होती। लेकिन जो पहली कंडीशन है तो मैं क्या बोल सकता हूँ, हाफ लाइफ क्या होता है, जब मेरा ए नोट होता है वो कितना हो जाता है, ए नोट बाय टू। इस टाइम को जितना टाइम इसको लगता है होने में उसको हम क्या बोल देते हैं, टी हाफ। अगर मैं इस टी हाफ के लिए रिलेशन निकालना चाहूँ, बिल्कुल सिमिलरली निकलेगा। मेरा इक्वेशन क्या बनी थी, A to the power general वाली एन माइनस वन या one minus N, one minus N is equal to A naught one minus N, यहाँ क्या आएगा Plus n minus one into K into T. अब अगर मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ हाफ लाइफ, तो मेरा जो ए होगा, ए नोट होगा या ए होगा, सॉरी ए नोट, ए कितना हो जाएगा मेरा, ए नोट बाय टू। अगर ए मेरा ए नोट बाय टू हो जाएगा तो वैल्यूज पुट कर दो, तो ए की जगह मैं क्या पुट कर दूंगा, A naught by two to the power क्या हो जाएगा, one minus n is equal to A naught to the power one minus n plus n minus one K T. अब मैं क्या कर सकता हूँ, इसको यहाँ पर ले आऊँ, क्या बन जाएगा, A naught by two to the power one minus n minus A naught to the power one minus n is equal to n minus one into K T. अगर अब मैं A naught to the power one minus n को कॉमन ले लूँ, अंदर क्या बचेगा, one by two to the power one minus n minus one is equal to n minus one into K T, ये बनेगा। अगर अब मैं इसको ऊपर ले जाऊं, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ A naught to the power one minus n और अंदर क्या बनेगा, टू की power n minus one minus one is equal to n minus one K T half. ठीक है, यहाँ टी हाफ इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि अब हम बोल चुके हैं कि ये वाली मेरी बात चल चुकी है। ठीक है, यहाँ पे टी हाफ, तो मेरा टी हाफ कितना हो जाएगा, A naught to the power one minus n, ठीक है, क्या बनेगा, into two to the power n minus one minus one divide by क्या आ जाएगा, n minus one into K. इसको अगर हम और सिंप्लीफाई करके लिखे तो क्या बनेगा, टू की power n minus one minus one divide by क्या हो जाएगा, A naught to the power n minus one into n minus one into K. तो मेरे टी हाफ का ये जो इक्वेशन बनी है वो ये है, याद होगी नहीं मुझे पता है, ठीक है, लेकिन अगर वो किसी एनथ ऑर्डर के लिए पूछ ले तो हमारे लिए सबसे सिंप्लीफाइड तरीका है यही, इसमें वैल्यूज पुट करना, यही बना है ना। ठीक है, ये जो माइनस वन है वो नीचे, ये इसकी पावर में और ये इसकी पावर। रखने को मैं इसको ऊपर भी रख सकता था, मैं इसको नीचे इसलिए लेके आया, कोई रीजन है, क्योंकि मेरी एन की वैल्यू क्या होगी, जीरो से स्टार्ट होगी। तो मैं यहाँ से ही बताना चाहता हूँ, एन की वैल्यू जब जीरो होगी टी हाफ इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा, जब वन हो जाएगी वहाँ क्या हो जाएगा, है ही नहीं, टू हो जाएगी तो टू हो जाएगी क्या हो जाएगा, इनवर्सली, पहले में डायरेक्टली था, थ्री हो जाएगी, फोर हो जाएगी, सब में क्या होता जाएगा इनवर्सली। इसलिए मैं उसको नीचे ले आया हूँ ताकि हमें वहां से क्लियरिटी आ जाए आगे की चीज़ों में। ये तो मैथ्स की क्लास हो गई थोड़ी सी, ज़्यादा ही थोड़ी नहीं। रोहित जी दिक्कत तो नहीं ना मैथ्स में इतना? ये तो वैसे दिखने में डरावना सा है तो आसान, इंटीग्रेशन ही है।
तो अब यहाँ से एक चीज कंक्लूड कर लेना, तीन बातें लिख सकते हो यहाँ से। मेरा जो टी हाफ है उसको मैं क्या बोल सकता हूँ, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है one to the power n minus one. अगर मेरी एन की वैल्यू जीरो हो गई तो क्या हो जाएगा, जो टी हाफ है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा ए नोट के। अगर एन की वैल्यू वन हो गई तो टी हाफ क्या हो जाएगा, इंडिपेंडेंट, ठीक है। अगर एन की वैल्यू टू हो गई या टू के आगे कुछ भी हो गई तो मेरा जो टी हाफ हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, one by A to the power, अभी टू ही लिख लो बस इतना ही, तो वो इनवर्सली हो जाएगी। तो ये वाली बातें आगे बहुत काम आएगी जब वो कंपैरिजन्स करवाएगा। ये वाला फॉर्मूला मेरा फर्स्ट पे लग नहीं रहा था, लेकिन उसने बस इतना तो मुझे बता दिया कि इंडिपेंडेंट होगा, इतना हम बस इससे इंफॉर्मेशन ले सकते हैं फर्स्ट के बारे में। लिख लिया सबने? तुम्हारी स्पीड जल्दी चल रही है आज मुझे लग रहा है, साथ साथ लिख रहे हो। तो क्वेश्चन लिखो इस पर एक question, for an elementary reaction, नहीं ये वाला नहीं, रहने दो ये। For a zeroth order reaction, for a zeroth order reaction, for a zeroth order reaction two A giving three B, for a zeroth order reaction two A giving three B, the initial amount of reactant is 10 moles per liter. Rate constant is 3 mole per liter per second. Calculate amount of product formed at t is equal to 2 seconds. Zeroth order reaction है तो उसके लिए इक्वेशन क्या थी? A is equal to A naught minus K T 6 ना, ये तो जो मैं सोचा था वो उससे भी बड़ी गलती कर दी। क्या?
Nine.
सबसे पहले 6 वाला, ठीक है, उसके बाद 9 और क्या
Nine.
9 आएगा। 6 किसने बोला था? उस वजह से चलो वो तो बहुत, वो मेरे को गलती होनी नहीं चाहिए थी। मिली गलती क्या थी? तूने किससे आगे रिएक्शन चला दी, कितना बचा है, कितना रिएक्ट किया वो लिखना होता है ना।
हाँ तो रिएक्ट कितना किया होगा? सिक्स ठीक है तो तेरी गलती तो मिल गई तो ये तो गलत हो गया। ठीक है, उसके बाद आई नाइन की बात तो ये भी हमारा गलत हो गया। गलत क्यों हुआ? देखो, मैंने जो तुम्हें यहाँ पर कहा गया, जनरल फॉर्मूला बनवाया था, वो किसके लिए बनवाया था मैंने? जब यहाँ पर मेरी स्टोक्योमेट्री थी वन वन। अब जो मैंने इक्वेशन दिया, क्या वहाँ पर वन वन है? नहीं है? अगर वन वन नहीं है तो कहाँ चेंज आना चाहिए? सोचना। ये हटेगा कहाँ से ये? ठीक तो बताओ यहाँ पर चेंज कहाँ आना चाहिए? ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पर बस मेरा क्या आ जाएगा? वन बाई ए बोल दो इसको। यही बनेगा। अगर ये वन बाई ए बनेगा, ये कहाँ चला जाएगा अब इधर? इधर? और कहाँ? मतलब इन the end यहाँ पर, ये क्या यहाँ पर? तो एंड में मेरा फॉर्मूला क्या बनेगा? तो ठीक है क्वेश्चन के आगे लिखना कि for a reaction having a stoichiometry A, ऐसे लिख लेना ए ए गिविंग प्रोडक्ट, ऐसे लिख लेना। तो उसके लिए मेरा फॉर्मूला बनना था। वहाँ इसलिए नहीं बताया ताकि वहाँ पर अब ज़्यादा ध्यान रहेगा कि हमें स्टोक्योमेट्री देखनी है। ठीक है तो बस ये लिख लेना कि ये इक्वेशन होती है ये वाली, पूरी लिखने की ज़रूरत नहीं है, बस ये लिख लेना कि यहाँ पर ए भी आता है। क्या आ रहा आंसर? क्या आंसर आ रहा है?
माइनस टू
माइनस टू तो बिल्कुल ही नहीं आ सकता, तो माइनस टू भी क्या हो जाएगा? ये भी गलत। तो अब क्या गलती की हमने?
ए आया ना माइनस टू
तो माइनस टू हो सकता है।
वो मतलब खत्म
हाँ मतलब यहीं से तुम्हें पता चल गया ना कि हम गलती कर रहे हैं। तो अब यहाँ पर हमारी गलती क्या हो रही है? मिसिंग क्या है यहाँ पे अभी? क्या मिसिंग है?
फिफ्टीन आएगा सर फिफ्टीन
क्या आंसर? आंसर तो फिफ्टीन है, लेकिन आया कहाँ से?
तो वो पूरा खत्म हो गया।
मिसिंग ये है कि मेरी जो ए की वैल्यू आ रही है वो नेगेटिव आ रही है। अगर नेगेटिव आ रही है इसका मतलब कुछ तो अटपटा हो रहा है। वो अटपटा क्या हो रहा है, मैं पहले चेक कर लेता हूँ कि अगर ये मेरी वैल्यू नेगेटिव आ रही है तो वो क्यों आ रही है। तो उसको हम देखने के लिए हम ये मान लेते हैं कि मेरा जो ए है वो क्या था, A naught minus A K T था, ये था। मुझे बताओ अगर मैं वैसे नॉर्मली लिखूं तो मेरी ए की जो वैल्यू आई है वो A naught minus A K T I है, ऐसे बोल सकता हूँ। अगर मैं रिएक्शन में चला दूँ ए गिविंग बी, अगर ये स्टार्टिंग में ए नोट था तो ये कुछ नहीं था, और यहाँ पर एक है टू है और यहाँ थ्री है, ऐसे लिख सकता हूँ। अब ये ए नोट में से क्या आ जाएगा, टू एक्स, ये कितना बनेगा बोलो, थ्री एक्स। तो मतलब मैं इसको, ये मेरा क्या आ गया ए, ये भी ए है, एक और इक्वेशन क्या बन गई, A is equal to A naught minus two X, और ये क्या बनी है इक्वेशन मेरी, ये वाली, यहाँ पर टू लिख दो सीधा, तो मेरे पास एक्स की वैल्यू क्या आ गई? अगर एक्स की वैल्यू मेरी के टी आ गई है तो अब मैं यहाँ पर अगर एक्स की वैल्यू के टी बन रही है तो अब यहाँ पर अगर मुझे पता चल गया एक्स की वैल्यू ये है तो अब मुझे क्या करना है देखो, अब मैं टाइम निकाल लेता हूँ कितने टाइम में मेरा ये हुआ होगा। तो अगर मैं A is equal to A naught minus A K T है, ठीक है, मैं यहाँ पर इसलिए इसको एंड में कंक्लूड कर दूँगा। अगर मेरी ये रिएक्शन है, मैं मान लेता हूँ ए मेरा ए नोट ए मेरा पूरा खत्म हो गया, ठीक है, अगर पूरा खत्म ज़ीरो लिख सकता हूँ, क्या बनेगा? ए नोट माइनस के टी तो मेरा टी कितना बनेगा? ए नोट बाय के ठीक है? ए नोट की वैल्यू क्या है? टेन और के की क्या बनेगा? One point six seven one point three one point three three second ओ three point three three second ये बन रहा है। यहाँ पर हमने क्या कर हाँ ये टू तो रह गया ना, ठीक तो यहाँ पे टू भी आना है तो ये सिक्स बनेगा। अब क्या बनेगा? फाइव बाई थ्री कितना बना? वन पॉइंट सिक्स सेवन ठीक है, मुझे आंसर ध्यान था, ठीक है तो वन पॉइंट सिक्स सेवन बनेगा। तो मुझे बताओ, मैंने टाइम कितना बोला है? टू सेकेंड अब खुद सोचो, जब मेरी पूरी रिएक्शन ही हो चुकी है 1.67 सेकंड में, उसके बाद क्या रिएक्शन होगी? अगर रिएक्शन होगी नहीं तो इसका मतलब बेफालतू में रिएक्शन चलाई जा रहे थे, जब मेरी रिएक्शन ही खत्म हो चुकी है। तो अगर मैं बोलूँ मेरा मैक्सिमम प्रोडक्ट कितना बन सकता है, इतना मैक्सिमम यील्ड हो सकती है, तो मैं क्या बोल सकता हूँ, टू ए से मेरा कितना बन रहा है, थ्री बी, तो वन से कितना बनेगा, थ्री बाई टू, और टेन से कितना बनेगा, three by two into ten, तो आंसर मेरा क्या आ जाएगा, फिफ्टी। मतलब हमें यहाँ पर ये जो नेगेटिव आ रहा था वो मुझे ये बता रहा था कि मैं आगे निकल चुका हूँ टाइम से भी, क्योंकि मेरा जो पूरा रिएक्टेंट था वो पहले ही खत्म हो गया था। तो हमें कुछ भी नहीं करना था, कंप्लीट द रिएक्शन वाला फंडा लगाना था कि रिएक्शन को सीधा कंप्लीट कर दो बस। ठीक, इसको कंक्लूड करा देता हूँ, वो बेटर रहेगा। ये लिख लो कंक्लूजन, कंक्लूजन लिखो जो तुम्हें समझना है, उसके बाद इस क्वेश्चन को करना। कंक्लूजन, वो कंक्लूजन क्या है इसको बाद में नोट कर लेना, ठीक है। वो कंक्लूजन क्या है ऐसे टाइप ऑफ क्वेश्चन में तीन केसेस बना लो। तीन केसेस क्या है मेरे, कंप्लीट द रिएक्शन वाले जो टाइम होता है, ये वाला जो टाइम है, ठीक है, कहाँ गया ये, ये टाइम को हम टाउ बोलते हैं। टाउ मतलब जब हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हुई रिएक्शन, टाउ, ठीक है। तो अगर मैं इसको टाउ बोल रहा हूँ तो मैं एक, एक बना रहा हूँ, टाउ जब होगा वो क्या होगा, जो गिवन टाइम से क्या होगा कम, तो मतलब क्या होगा, टाउ क्या होगा बड़ा, मतलब अभी रिएक्शन पूरी नहीं हुई, ऑब्वियस सी बात है, मतलब अभी मैं रिएक्शन कंप्लीट तक पहुँचा नहीं हूँ। दूसरा क्या होगा, ये दोनों बराबर हो जाएँगे। और तीसरा क्या हो जाएगा, मैं टाउ से भी आगे निकल जाऊँगा जो मेरा गिवन टाइम है, ठीक है, टाउ जी से आगे निकल जाएँगे, ठीक। तो इस केस में मेरा जो वैल्यू निकलेगी वो कैसे निकलेगी, मेरा देखो ए की वैल्यू क्या आई थी मेरी, A naught minus two K T I थी, ठीक है, और एक और क्या आई थी, A is equal to A naught minus two X आई थी। तो मैं यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या निकाल सकता हूँ, के टी अगर x की वैल्यू के टी निकल गई है, मेरा प्रोडक्ट कितना बना था? थ्री एक्स तो मेरा आंसर क्या बन जाएगा? थ्री के टी तो मैं डायरेक्ट प्रोडक्ट की वैल्यू कैसे निकाल सकता हूँ? थ्री के टी से। लेकिन अगर मेरी रिएक्शन का जो टाउ आ रहा है वो टी बराबर आ रहा है या सेम आ रहा है तो इसमें कुछ भी नहीं करना। इसमें सीधा कंप्लीट द रिएक्शन कर दो। कंप्लीट द रिएक्शन मतलब क्या हो गया? हमें मैक्सिमम यील्ड ले आनी है। मैक्सिमम यील्ड किसकी हेल्प से निकाल लेंगे? यूनिटरी मेथड जैसे अब हमने निकाला था। टाउ का मतलब है हंड्रेड परसेंट कंप्लीशन रिएक्शन को हम टाउ बोलते हैं। इतने टाइम में मेरी हंड्रेड परसेंट कंप्लीशन हुई है। टाउ का मतलब ये होता है। जैसे टी हाफ़ होता है, ये टाउ होता है। अब उस क्वेश्चन को सोल्व कर लो इसके बाद। और इसका आइडिया मुझे कहाँ से हुआ? ये वाले केस का मुझे आइडिया कहाँ से हुआ था? ए निकाल के। ठीक है? तो हमें इन सब के बारे में सपना तो आएगा नहीं। मैं ए की वैल्यू निकाल लूँगा। ए की वैल्यू अगर नेगेटिव आ रही है, इसका मतलब कौन सा हो गया? इन दोनों में से ये वाला केस है ए की वैल्यू अगर मेरी नेगेटिव आ रही है। अगर पॉजिटिव आ रही है तो मतलब ये वाला केस हो गया। पता तो मैं ए से पता चला था ना। हाँ पिछले स्क्रीन करता हूँ। अब इसको जनरलाइज कर दिया, अब उस क्वेश्चन को अपने आप ट्राई कर लो, अब सोल्व हो जाएगा। सबसे पहले ए निकाला करो ए की वैल्यू नेगेटिव आ गई तो समझ जाओ हम आगे निकल गए हैं। कितना आगे निकले हैं? एक बार हम क्या निकाल लेंगे? टाउ जैसे भी निकाला था ए को ज़ीरो करके। टाउ निकल गया मतलब सच्ची में आगे निकल गए थे। अगर आगे निकल गए तो बस हम डायरेक्ट क्या कर देंगे? यूनिटरी मेथड से आंसर बता देंगे, जो मैक्सिमम यील्ड हो सकती है। जिसने कर लिया वो इसी क्वेश्चन का आंसर दे दो, अगर मैं 1.5 सेकंड के बाद पूछ रहा हूँ। ठीक है, पहले में मैंने दिया है टू सेकेंड्स, अब 1.5 सेकेंड। अब तो कुछ करना ही नहीं। कौन सा केस बन गया? पहला तो सीधा थ्री के टी तो लगना है। थ्री इंटू के के कितना है? Three nine nine into one point five कितना हुआ? ये क्वेश्चन एक ही मतलब इस पार्ट में जितना हुआ ना, ये दिमाग घुमाता है, उसको अच्छे से कर लेना, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन कभी आ जाएगा। कर लिया? इसको और जनरलाइज कर देता हूँ, किसी को दिक्कत हो रही है, और हो जाएगा। लिख लिया? लिख लिया? नहीं, अगर किसी को दिक्कत आएगी, मुझे पता है ये पहली बार में थोड़ी दिक्कत आती है, इतना और सिंप्लीफाई कर सकते हो। ए की वैल्यू जैसे तुम निकालते हो, निकालोगे किससे? A naught minus A K T से, ठीक है। अगर ए नोट की वैल्यू आ जाए मेरी नेगेटिव, अगर वैल्यू नेगेटिव आ जाए तो बस क्या कर देना, दोनों रिएक्शंस को कंपेयर कर देना, A is equal to A naught minus, ठीक है, ऐसे लिख दूँ ए एक्स, और A is equal to A naught minus A K T. यहाँ से मैं क्या निकाल लूंगा, प्रोडक्ट की वैल्यू निकालने के लिए क्या हो जाएगा, ठीक है, जो भी वैल्यू होगी वो थ्री एक्स या जो भी है, ठीक है। और दूसरा क्या हो गया, अगर ये मेरा क्या आ जाए जीरो या आ जाए ये मेरा ठीक है, पॉजिटिव, तो मुझे बस क्या कर देना इनडायरेक्टली, उल्टा तो नहीं लिख दिया मैंने, ये उल्टा लिख दिया, ये पॉजिटिव वाला है और ये नेगेटिव वाला है, मैं भी करूँ उल्टा हो गया, ठीक है। ये जीरो और पॉजिटिव में ये, ठीक है, और अगर नेगेटिव आ जाए तो तुम्हें क्या कर देना है, बस स्टोकियोमेट्री से कर देना है। स्टोकियोमेट्री मतलब यूनिटरी मेथड से, बस इतनी सी बात है। अगली हेडिंग डालो zeroth order reaction, zeroth order reaction. Zeroth order reaction के लिए मुझे एक बार इक्वेशन लिख दो, उसका टी हाफ लिख दो, उसका टाउ लिख दो, तीनों चीजें लिख के निकाल दो। जीरोथ ऑर्डर रिएक्शन है, उसके लिए टाउ लिख दो, टी हाफ लिख दो और इक्वेशन लिख दो। जीरोथ ऑर्डर रिएक्शन, सबसे पहले इक्वेशन लिख दो क्या होती है, उसके बाद टी हाफ की लिख दो, उसके बाद टाउ की लिख दो। जनरली लेना, ठीक है, जनरल कौन सी, A A giving product. Equation क्या आएगी, A is equal to A naught minus A K T. T half की इक्वेशन क्या होगी, ए की जगह क्या लिख दूँ, ए नोट बाई टू लिख दूँ, is equal to A naught minus A K T, ठीक है। तो ये मेरा इधर जाएगा, क्या बन जाएगा, A naught by two is equal to A K T, और ये मेरा टी हाफ हो जाएगा, तो टी हाफ कितना हो गया मेरा, A naught by two A K. और टाउ में मुझे क्या कर देना है, ए की जगह जीरो पुट कर दूँगा, क्या बन जाएगा, A naught minus A K T, ठीक है। और टी को मैं अब टाउ लिख रहा हूँ सीधा, तो मेरा टाउ कितना आ जाएगा मेरा, A naught by A into K. अगर मैं तुम्हें बोल दूँ रेशियो निकाल दो टी हाफ बाय टाउ का, क्या आएगा, क्या आएगा, वन बाय टू, मतलब क्या बोल सकता हूँ, two times of T half किसके इक्वल होगा, टाउ के। मतलब क्या हो गया, अगर मैं दो टी हाफ लेता हूँ तो वो टाउ ही देता है। मतलब क्या होगा, अगर मैं बोल रहा हूँ मेरी टी हाफ क्या है फिफ्टी ईयर्स, तो टाउ कितना होगा, हंड्रेड ईयर्स। ऐसा ना सोचना, ये तो भाई नॉर्मल सी बात है, ये जीरो ऑर्डर में नॉर्मल है, आगे जाके ऐसा नहीं होगा। जीरो ऑर्डर में नॉर्मल ट्रेंड होता है जो हमारे इंसानों का होता है, ठीक है। तो वैसा आगे नहीं चलेगा जब फर्स्ट और सेकंड आएगा।
तुम यहाँ पर एक चीज देख रहे हो, ए तो बदल सकता है ना, कोई भी रिएक्शन हो, ठीक है। अगर ए बदल जाएगा तो टी हाफ बदल सकता है, टाउ भी बदल सकता है, लेकिन रेशियो कभी नहीं बदलता। तो लिख लेना टी हाफ एंड टाउ में change but their ratio always remain constant. उनका रेशियो हमेशा क्या रहेगा, कांस्टेंट, क्योंकि ए बदलेगा टी हाफ बदल जाएगा, ए बदलेगा टी हाफ टाउ बदल जाएगा, लेकिन रेशियो में तो कुछ आ ही नहीं रहा, तो वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा। तो एग्जाम में वो सिंपल ऐसे खेल भी सकता है कि अगर टाउ इतना है तो मुझे बताओ टी हाफ कितना है, लेकिन वो जीरो ऑर्डर में डबल या हाफ होगा। आगे देखते हैं आगे क्या आएगा। क्वेश्चन लिख लो, for, for a nth order reaction, for a nth order reaction A giving B, for a nth order reaction A giving B. अब देखो यहाँ पर मैं nth order बोल रहा हूँ, लेकिन मैं ए गिविंग बी भी बोल रहा हूँ, तो यहाँ पर एन होना जरूरी नहीं है, ठीक है, क्योंकि वो क्या है, मेरा ऑर्डर है, ये है मेरी स्टोक्योमेट्री। तो यही बता रहा था कि स्टोक्योमेट्री अलग बात होती है। For nth order reaction A giving B, a graph is drawn, a graph is drawn, a graph is drawn between, between L N T half, L N T half versus L N A naught, versus L N A naught, ठीक है, लोग है नेचुरल वाला। A graph is drawn, drawn between ln T half versus ln A naught such that, such that, such that slope of the curve, such that slope of the curve comes out to be, slope of the curve comes out to be equal to minus 1, equal to minus 1. Predict the order of the reaction. Predict the order of the reaction. अगर तुम्हें दोनों ग्राफ बनाना है तो एक इक्वेशन चाहिए ना जिसमें दोनों होते हो। कौन सी इक्वेशन है? उसने एनथ ऑर्डर बोला है, एनथ ऑर्डर के लिए हमें एक इक्वेशन पता है, टी हाफ की क्या थी वो, पूरी याद नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, हमें चाहिए भी नहीं, लेकिन मुझे पता है टी हाफ किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, one by A naught to the power N, इतना पता है। तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ टी हाफ क्या हो जाएगा, के कोई भी constant into one by A naught to the power N minus one, कोई भी कांस्टेंट लगा दिया हमें क्या मतलब। अगर मैं दूँ तो माइनस लॉग, वो लॉग ले लूँ, क्या बन जाएगा, log T half is equal to log K plus log क्या बन जाएगा, ठीक है एल एन वाले ले लेते हैं, L N one by A naught to the power N minus one, ठीक है यही बनेगा। तो अब इस इक्वेशन को बस क्या करना है, इक्वेट ही करना है।
कर सकते हो इक्वेट? एन माइनस वन आगे आ जाएगा, वो ऊपर चला जाएगा, तो उसे इक्वेट कर दो, क्या आ रहा है?
सेकंड
तो यहाँ पर अब मुझे क्या कर देना है, ऐसे लिख सकता हूँ एल एन के, यहाँ पर क्या आ जाएगा माइनस लॉग ऑफ, ऐसे लिख सकता हूँ, यहाँ पर क्या A naught to the power क्या हो जाएगा एन माइनस वन, तो एन माइनस वन को आगे ले आओ, क्या बन जाएगा log K is equal to N minus one, ठीक है, ये, ये कहाँ भाग गया, मिक्स कर दिया क्या, तो मेरा क्या बन जाएगा log T half is equal to log K minus N minus one into log A naught, ठीक है। तो मुझे उसने किस किस के बीच में ग्राफ बोला है, इसके वर्सेस किसके बीच में, इसके, तो उसने मुझे स्लोप क्या दिया है माइनस वन, तो मैं क्या बोल सकता हूँ जो मेरा एन माइनस वन है वो कितना है माइनस, यहाँ पर भी माइनस है ना, तो ये क्या बन जाएगा एन की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरी, ठीक है, स्लोप तो यही होता है ना ये वाला, और वो मुझे कितना गिवन है माइनस वन, तो माइनस से माइनस कट गया, तो एन की वैल्यू क्या आ गई मेरी टू, मतलब क्या हो गया सेकेंड ऑर्डर। इसको समराइज कर लेना फिर, समराइज, ठीक है, समरी लिख लो इसकी। If slope is equal to one, obvious सी बात है अगर स्लोप वन है तो क्या है, स्लोप अगर वन है तो क्या हो जाएगा फर्स्ट ऑर्डर, ठीक है, slope is equal to one first order, slope is constant zeroth order, if slope is negative, slope negative तो स्लोप किसके इक्वल हो जाएगी, slope is equal to one minus N, slope is equal to one minus N. अब मुझे यहाँ पर स्लोप कितने की थी माइनस वन, तो मैंने यहाँ पर माइनस इसमें इंक्लूड ही कर दिया, तो मेरा क्या बन जाएगा वन माइनस एन, ठीक, और सॉरी यहाँ पर नेगेटिव पहले ही आ गया, तो एन की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरी टू, जीरो होगी क्या। अगर यहाँ पर मेरी एम की वैल्यू वन माइनस एन, तो मुझे यहाँ पर एम की वैल्यू कितनी गिवन है माइनस वन, तो वन माइनस एन, तो ये एन इधर चला जाएगा और एन की वैल्यू टू, तो एन की यहाँ पे साइन को भी लेते हुए ही चलना है। अगर मैं तुम्हें बोल देता स्लोप की वैल्यू आ रही है माइनस टू, तो क्या बन जाता एन की वैल्यू, एन की वैल्यू थ्री, मतलब बस ये वाला फॉर्मूला यूज करना है।
सर वो बताना स्लोप कांस्टेंट है तो स्लोप कांस्टेंट है तो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन
क्या, अरे क्योंकि देखो यहाँ पर मेरा वो इंडिपेंडेंट हो गया ना, तो यहाँ पर मेरा क्या हो जाएगा, यहाँ पर अगर मैं बना रहा हूँ लॉग ए और किसके बीच में, किसके बीच में था ए नोट और यहाँ टी ऑफ, ठीक है, तो मेरा ऐसा रह जाएगा बस।
सर अगर स्लोप वन होगी तो ज़ीरो ऑर्डर नहीं होगा।
क्या
स्लोप वन होगी।
स्लोप,
वन होगी।
अगर स्लोप वन है
इसके अकॉर्डिंग तो ज़ीरो
तो वहाँ पर स्लोप को हम, क्योंकि हमारे यहाँ पर जब स्लोप की वैल्यू क्या आएगी वन आएगी, ठीक है, तो वन माइनस वन जीरो हो गया।
ज़ीरो होगा। आपने लिखवाया पर
क्या बोलती है मैंने? स्लोप अगर वन है तो फ़र्स्ट ऑर्डर, स्लोप को लिख लो अगर पॉजिटिव है, अगर वो पॉजिटिव में वैल्यू क्या आएगी, क्या गड़बड़ हुई है यहाँ? अगर स्लोप यहाँ पर मेरी क्या बन जाती है, ज़ीरो, अगर ज़ीरो बनती है, अगर एन की वैल्यू मैं ज़ीरो पुट करता हूँ तो यहाँ पर इसके लिए हम क्या लगाते थे, यही बनेगा ना,
अगर स्लोप ज़ीरो होएगी तो फ़र्स्ट ऑर्डर होएगी।
स्लोप अगर ज़ीरो है, ठीक है सही है, स्लोप अगर मेरी क्या हो जाती है ज़ीरो, तो मेरा क्या होगा फ़र्स्ट ऑर्डर, क्योंकि वहाँ एन की वैल्यू क्या हो जाएगी वन, ठीक है, वहाँ उल्टा लिख दिया था, स्लोप ज़ीरो तो मेरा फ़र्स्ट ऑर्डर। ग्राफ ऐसा बनेगा ना, तो स्लोप ज़ीरो है, हो गया। चलो तो अगली क्लास में फ़र्स्ट ऑर्डर स्टार्ट करना है, ये तो अपना खत्म ज़ीरो तो।